Hello everyone and welcome back to my channel Aruna Gautam. Guys मैं हूं अरुणा और आज हम बनाने वाले हैं मिक्स वेज। तो बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल ले लिया है मैंने और सबसे पहले इसमें मैं छोटे दो साइज़ दो छोटे आलू कट करके डाल रही हूँ। इनको हम अच्छे से फ्राई करेंगे और निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो मिक्स वेज है आप किसी भी ओकेजन पे बना सकते हैं या आपके घर में कोई मेहमान आ रहे हैं, आप इसे पूड़ी, रोटी या पराठे के साथ खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती है। तो आलू हमारे फ्राई हो गए हैं। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा गोभी। तो एक छोटा सा गोभी लेके इसको भी हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से। और आप चाहें तो इस मिक्स वेज में अपने मनपसंद की और भी सब्जियाँ डाल सकते हैं, जैसे मटर हो गया, बीन्स हो गया, गाजर हो गया। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा पनीर फ्राई कर रही हूँ। तो पनीर को भी हम कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई करेंगे और कढ़ाई से निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी बनती है इस तरह से अगर आप मिक्स वेज बनाएंगे। तो ये देखिए पनीर भी हमारा फ्राई हो गया है और इसे भी मैंने निकाल लिया है। अब एक कढ़ाई में मैंने दो छोटे चम्मच तेल लिए हैं और इसमें हम तड़का लगाएंगे। तो सबसे पहले दो लाल मिर्चें डाली हैं सूखी, एक तेज पत्ता, थोड़ा सा दालचीनी, एक बड़ी इलायची और दो तीन छोटी इलायची, तीन लौंग के दाने और थोड़ी सी काली मिर्च डाल के हम इन सब मसालों को भून लेंगे ताकि इनका जो फ्लेवर है वो तेल में अच्छे से आ जाए खड़े मसालों का। तो अच्छे से भुन गए हैं ये मसाले। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा। तो इसको भी हम थोड़ा सा चटकने तक भून लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को कट करके वो डाल दिया है और प्याज को हम अच्छा सा कलर चेंज होने तक पका लेंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक। अदरक को मैंने कद्दूकस करके डाला है या आप छोटे छोटे टुकड़े करके भी डाल सकते हैं। तो अच्छे से भून लिया है इन सबको हमने। और थोड़ा सा पानी डाल के हम फिर से इसे भून लेंगे। मेक श्योर कि हमारा जो तड़का है वो जलना नहीं चाहिए, इसलिए मैंने इसमें दो चम्मच पानी डाला है। और अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार डालें, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर और थोड़ी सी देगी मिर्च थोड़ा कलर के लिए। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसमें थोड़ा सा पानी मैं और डाल दूंगी ताकि जो हमारे सूखे मसाले हैं वो जले नहीं और अच्छे से पक जाएं, भुन जाएं। तो चलाते हुए हम इस मसाले को अच्छे से पका लेंगे। और और अब मैं इसमें डालूंगी दो टमाटर कटे हुए और इनको भी हमें अच्छे से भून लेना है जब तक कि टमाटर अच्छे से पक ना जाएं, गल ना जाएं और साइड से तेल जो है वो रिलीज़ ना हो जाए, तब तक हम इस मसाले को पकाएंगे।
तो थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे ढककर मसाले को कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये देखिए हमारे जो टमाटर हैं वो बहुत अच्छे तरीके से गल गए हैं और साइड से तेल भी निकल आया है तो मसाला अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को मैंने फ्राई नहीं किया था क्योंकि ये बहुत जल्दी गल जाती है तो इसे फ्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अब हम इसमें जो बाकी हमारी फ्राइड सब्जियाँ हैं वो डाल देंगे, आलू, गोभी। और लास्ट में हम इसमें डालेंगे पनीर, जो कि हमने फ्राई करके पहले ही रखा हुआ है। दो हरी मिर्च को मैंने स्लिट करके कट करके इसमें डाल दिया है। और अब हम इसमें पनीर डाल देंगे और अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाला है वो अच्छे से सारी सब्जियों पर आ जाए। और इसमें मैं डाल रही हूँ कम से कम आधा कप पानी। और अब हम इस सब्ज़ी को ढककर और आठ से दस मिनट के लिए मीडियम से लो फ्लेम पर पकने रख देंगे। और उसके बाद ये देखिए गाइस, हमारी जो मिक्स वेज है इस तरह से वो बन के तैयार है। और आप इसमें अपनी मनपसंद की और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनी है ये। ज़रूर बना के एक बार ट्राई कीजिए। और लास्ट में हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, बहुत अच्छा फ्लेवर और फ्रेगनेंस आती है इससे। तो गाइज़ आप लोग भी ज़रूर बना के ट्राई कीजिए ये मिक्स वेज। और आप इसे पूड़ी, रोटी या पराठे के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही बढ़िया लगती है। और गाइज़ मिलते हैं हमें एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. और फ्रेंड्स जिन्होंने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ कर लीजिए। Thank you.